आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी पनीर के पकोड़े की रेसिपी चलिए शुरू करते हैं पनीर के पकोड़े बनाना ये हमने लिया है 6 टेबल स्पून मैदा मैदे के बाद हम लेंगे जितना मैदा लेंगे उसका विलकुल हाफ कॉर्न स्टार्च इससे पको ल्यशन दो पाउडर हम लेंगे रफ़ टेबल स्पून ओरिगैन जिसके बाद लेंगे बाल इतुत हमें लिया है słu के दाब हम हम एक बाउल लेंगे और इसमें हम मैदा एड़् करेंगी जो मैंंने इस टेबल स्पून लिया था इसके बाद लेंगे सर्ट और अच्छी तरी चाहँ में टार्ड चलिय औरीगे, infantry, बाते कॉपल सेना उटिवे गणाने के तरफ। दाय लनने गणादिम यह मितनई की अधियव, गरमि описании सेना अधिके फ़र छ सेorthy मांटिव, नामक ऩॉर्ण करने मैं, एकाइच से लेइती है末। यह में नदें तरह आपेरिवे सारे बसाली मिक्स करें इसका अच्छा स्मूध पइस्ट बना लें गया तैयार हो गया है कुछ इस तरह इस दिखेगा इसके बाद हम लेंगे 200 ग्राम पनीः और आपके तरह करें लिए ग्रॉट अच्छा तरीके से कटकर लेंगे पनीर के सारे pieces कट करने के बाद हम गैस पे एक तवा रखेंगे और उस पे थोड़ा सा oil डालेंगे और अच्छी तरीके से फैला देंगे ओल को फैलाने के बाद जो हमने पनीर के pieces कट किये थे उन्हें हम रख देंगे तवे पे अच्छी तरीके से मैं नौन इस्टिक पैन यूज़ कर रही हूं आप चाहें तो आईरन का भी यूज़ कर सकते हैं नीर को अच्छी तरीके से तावे पे डालने के बाद हम इसमें हल्दी पावडर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा एक चुटकी और रेड चिली पावडर भी एक चुटकी इसमे एड कर देंगे उपर से फिर एक तरब से हलकी सी कुक हो जाएगी पनीर तो इसे हम एक दूसरे साइड को पलट देंगे आप टॉस करके भी पलट सकते हैं हाथ से भी पलट सकते हैं चाहें तो आप स्पून के हल्प से भी पलट सकते हैं पर हाथ से ज़्यादा इसीली दूस डालेंगे हमें इस ऐलो फ्राइ करने है पकोड़े डीफ्राइ नहीं करने तो हमें कम डाला है अब गरम हो गया है तो हम इसमें थोड़ा सा पेस्ट डाल के इसमें चेक कर लेंगी कि गरम हुआ है नहीं गरम हुआ है अच्छी तरीके से तेल तो यह देखिए ऑल गरम हो चुक आहिए एक टिपं है एक पनीर दिप करके शुक्न कोमु पिन देगे ,सहान आए चार शाज को बैम दाल का शुक्षा दार है और तरीके से अच्छी तरीके से चाहार पराप सब्सक्राइबन के तयार हो जाएंगे एक साइट से फिर हम तीन से चार मिनट होने के बाद हम इसे दूसरे साइट को पलट देंगे सारे पकोड़ों को दूसरे साइट को पलट दिया है तो इसे भी तीन से चार मिनट पकने देंगे चार मिनट बाद हम देखेंगे यह पकोड अच्छी तरब से अच्छी तरह से क्रिस्पी हो चुके हैं तो अब हमेने एक प्लेट में निकाल लेंगे अच्छे तरह से यह देखिए क्रिस्पी पकॉड़े बनके तयार हैं अब आप इसे इन्जॉय कर सकते हैं इन पकॉड़ों को आप इसनैक्स में टी टाइम में ब्रेक पनीर पकोडो की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू एब्रीवन